Hello students, welcome again to learn with Ditiman. Last video हमने बीमा और banking प्रणाली के अंदर बीमा का चैप्टर जो है कंप्लीट कर लिया था। आज हम करने वाले हैं बैंक, उसका अर्थ और उसके प्रकार, ठीक है, कौन-कौन से प्रकार होते हैं, तो आज हम ये डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट वीडियो जो है वो रिजर्व बैंक का होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये जो भी नोट्स हैं ये सभी क्वेश्चन आंसर आपके आरबीएसई की बुक से ही बनाए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बैंक क्या होता है? बैंक क्या होता है? बैंक एक ऐसी संस्था है जो द्रव्य में व्यवसाय करती है, जो अपने ग्राहकों के लिए धन संबंधी लेन देन के सभी कार्य करती है। तो इसे याद रखना है कि बैंक क्या है? बैंक एक संस्था है, ठीक है, ये क्या है? एक संस्था है जो द्रव्य में व्यवसाय करती है और अपने ग्राहकों के लिए धन संबंधी जो भी लेन देन होता है उनके सभी कार्य करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन टू, बैंक शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? बैंक शब्द की उत्पत्ति किस भाषा के शब्द से हुई है? तो इसका आंसर है बैंक शब्द इटालियन भाषा के बैंकों से हुई है। बैंक शब्द की उत्पत्ति जो है वह इटालियन भाषा के बैंकों शब्द से हुई है, जिसे अंग्रेजी भाषा में हम बैंक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन थ्री, विश्व का प्रथम बैंक कौन सा था? विश्व का प्रथम बैंक कौन सा था? तो इसका आंसर है बैंक ऑफ वीनस, जो कि इटली में स्थापित किया गया। विश्व का सबसे पहला बैंक बैंक ऑफ वीनस, जो कि इटली में स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर, भारत का प्रथम बैंक कौन सा था? इटली में विश्व का प्रथम बैंक स्थापित किया गया और भारत का सबसे पहला बैंक था बैंक ऑफ हिंदुस्तान, जो कि 1770 ईस्वी में स्थापित किया गया कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, भारत का पहला भारतीयों द्वारा संचालित बैंक कौन सा था? भारत का पहला भारतीयों द्वारा संचालित बैंक कौन सा था? तो इसका आंसर है अवध कमर्शियल बैंक। तो भारत का पहला भारतीयों ने जो बैंक संचालित किया उसका नाम है Awadh commercial bank. Next question six, पूर्ण रूप से भारत का पहला बैंक कौन सा था? पूर्ण रूप से भारत का पहला बैंक कौन सा था? तो इसका आंसर है पीएनबी, पंजाब नेशनल बैंक, भारत का पहला बैंक था जो पूर्ण रूप में अस्तित्व में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, तो चलिए अभी जो भी बैंक कब स्थापित किए गए, पहला बैंक कौन सा था, इसे हम दोबारा से रिकॉल कर लेते हैं।
तो चलिए मेरे साथ ही आप याद कर लीजिए कि विश्व का प्रथम बैंक बैंक ऑफ वीनस इटली में था। भारत का प्रथम बैंक बैंक ऑफ हिंदुस्तान जो कोलकाता में स्थापित किया गया, और भारतीयों द्वारा जो स्थापित किया गया बैंक वो पहला बैंक था अवध कमर्शियल बैंक। और अस्तित्व में जो आया भारत का पूर्ण रूप से उस बैंक का नाम था PNB, Punjab National Bank. Question number seven, आधुनिक बैंक के तीन पूर्वज व्यापारी, साहूकार और सुनार हैं, ये किसकी कथन है? तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो भी आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। आधुनिक बैंक के तीन पूर्वज व्यापारी, साहूकार, सुनार हैं, यह कथन क्राउथर महोदय के हैं। किसके हैं? क्राउथर महोदय के हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट, शीर्ष banking संस्थाएं कौन सी हैं? शीर्ष banking संस्थाएं कौन सी हैं? तो इसका आंसर है नाबार्ड, आरबीआई और एग्जिम बैंक। तो ये तीनों बैंक जो हैं वो शीर्ष banking संस्थाएं हैं। अभी हम इनकी फुल फॉर्म जो है वो भी देखेंगे, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो बिल्कुल आने की संभावना रहती है कि इन बैंकों के आपसे नाम पूछ लिए जाएंगे कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। तो देखिए शीर्ष banking संस्थाएं कौन सी हैं? तीन है, नाबार्ड, आरबीआई और एग्जिम बैंक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, एग्जिम बैंक की फुल फॉर्म क्या है? तो हमने शीर्ष banking संस्थाएं अभी देखी थी, कौन-कौन सी थी? नाबार्ड, आरबीआई और एग्जिम बैंक। तो इसमें एग्जिम बैंक जो है उसकी फुल फॉर्म क्या है? Export import bank of India. Exim bank की फुल फॉर्म क्या है? Export import bank of India. Hindi में यदि पूछा जाए तो भारतीय आयात निर्यात बैंक। तो आपको फुल फॉर्म जो है वो याद रहनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन, नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है? नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है? ये भी शीर्ष banking संस्थाओं में आती है, जिसे हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक। ठीक है, तो नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है? राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, जिसे इंग्लिश में National Bank of Agriculture and Rural Development. तो ये इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन, नाबार्ड की स्थापना कब हुई? राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक जिसे नाबार्ड कहते हैं, इसकी स्थापना हुई 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में, 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में, और मुंबई में हुई थी, जो कि शिवरामन समिति की सिफारिश पर इसका गठन किया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नाबार्ड की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई? तो मैंने अभी आपको बताया कि नाबार्ड की स्थापना जो है वो शिवरामन समिति की सिफारिश पर की गई थी। नेक्स्ट, तो कंफ्यूज नहीं होना है, नाबार्ड राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक को ही कहते हैं। नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो नाबार्ड का मुख्यालय जो है वह मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ग्रामीण क्षेत्रों में RBI, Reserve Bank of India का प्रतिनिधित्व कौन करता है? कहाँ पर? ग्रामीण क्षेत्रों में। तो यह करता है नाबार्ड, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, ठीक है, National Bank of Agriculture and Rural Development इसकी फुल फॉर्म थी। तो ये आरबीआई का प्रतिनिधित्व करता है ग्रामीण क्षेत्रों में। नेक्स्ट क्वेश्चन 15, सामान्यतः बैंकों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो देखो हमने अभी देखा था कि शीर्ष banking संस्थाएं जो तीन थी, जिसमें हमने देखा आरबीआई और नाबार्ड और इसके बाद एग्जिम बैंक, ठीक है। अब हमसे क्या क्वेश्चन पूछा है कि सामान्य तौर पर बैंकों को हम कितने भागों में बांट सकते हैं? इन्हें हम दो भागों में बांट सकते हैं, अनुसूचित बैंक और गैर अनुसूचित बैंक, ठीक है। तो जितने भी व्यापारिक बैंक आते हैं जैसे एसबीआई, आरबीआई, तो ये सभी जो हैं वो अनुसूचित बैंकों की श्रेणी में आएंगे। और गैर अनुसूचित बैंक कौन से होते हैं? जो भी सहकारी बैंक होते हैं, चाहे वो राज्य स्तर पर हो, ग्रामीण स्तर पर हो, तो सभी सहकारी बैंक गैर अनुसूचित बैंक की श्रेणी में आएंगे। अब आपके एग्जाम में यदि क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा गैर अनुसूचित बैंक है, तो एक बात आपको याद रखनी है कि केवल सहकारी बैंक जो है वो गैर अनुसूचित बैंक है और बाकी जो बच जाते हैं वो सभी अनुसूचित बैंकों की श्रेणी में आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 16, जो बैंक भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की द्वितीय अनुसूची में शामिल है, ये किस प्रकार के बैंक कहलाते हैं? जो बैंक भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची में शामिल हैं, तो ये बैंक कहलाते हैं अनुसूचित बैंक, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, कार्य और स्वामित्व के आधार पर बैंकों के कितने प्रकार हैं? देखिए शब्दों को बिल्कुल ध्यान से देखना है। यहाँ पर केवल ये नहीं पूछा है कि सामान्य तौर पर बैंक के कितने प्रकार होते हैं, यहाँ पूछा है कि कार्य और स्वामित्व के आधार पर बैंकों को हम कितने भागों में बांटते हैं। तो कार्य के आधार पर बांटेंगे हम चार भागों में, व्यापारिक या वाणिज्यिक बैंक, सेकंड सहकारी बैंक, थर्ड भूमि विकास बैंक और फोर्थ औद्योगिक बैंक। क्वेश्चन नंबर 18, व्यापारिक या वाणिज्यिक बैंकों को कितने भागों में बांटा जाता है? देखिए सबसे पहले हमने क्या बात की थी, हमने बात की थी कि शीर्ष banking संस्थाएं कौन सी हैं जो सबसे सर्वोपरि हैं। वो संस्थाएं तीन थी, आरबीआई, नाबार्ड और भारतीय आयात निर्यात बैंक। दूसरा हमने क्या बात की कि सामान्य तौर पर हम बैंकों को कितने भागों में बांट सकते हैं। हमने बात की अनुसूचित बैंक और गैर अनुसूचित बैंक, ठीक है। तो जो अनुसूचित बैंक हैं उसमें आते हैं व्यापारिक या वाणिज्यिक बैंक। अब पूछा गया है कि व्यापारिक या वाणिज्यिक बैंक को कितने भागों में बांटा जाता है। इनको हम तीन भागों में बांटते हैं, सार्वजनिक या व्यापारिक बैंक जिसमें भारत सरकार का रोल होता है इसमें, ठीक है, जैसे आरबीआई है, एसबीआई है। नेक्स्ट है निजी व्यापारिक बैंक, यहाँ पर जो निजी लोग होते हैं उनकी भागीदारी होती है, जैसे आईसीआई, आईसीआईसीआई और एचडीएफसी।
नेक्स्ट थ्री नंबर पर है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, जैसे कि आरआरबी। अभी हम इनकी फुल फॉर्म भी देखेंगे। यहाँ केवल इतना याद रखना है कि व्यापारिक वाणिज्यिक बैंक को तीन भागों में बांटते हैं, सार्वजनिक व्यापारिक बैंक, निजी व्यापारिक बैंक और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। क्वेश्चन 19, अब हम एक एक करके इनकी फुल फॉर्म जो है वो देखेंगे। आरआरबी की फुल फॉर्म क्या है? आरआरबी की फुल फॉर्म क्या है? तो आरआरबी की फुल फॉर्म है रीजनल रूरल बैंक। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जो है उसकी फुल फॉर्म क्या, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, रीजनल रूरल बैंक, ये किसकी फुल फॉर्म है? आरआरबी की। नेक्स्ट क्वेश्चन 20, सहकारी बैंक को कितने भागों में बांटा जाता है? अब देखिए सहकारी बैंक कौन से थे? जो गैर अनुसूचित बैंक होते हैं वो सहकारी बैंक होते हैं। तो इनको हम बांटते हैं तीन भागों में, राज्य सहकारी बैंक जो कि दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराते हैं, केंद्रीय या जिला सहकारी बैंक जो कि दीर्घकालीन और मध्यकालीन ऋण उपलब्ध कराते हैं, और थर्ड नंबर पर है प्राथमिक साख समितियां, यानी ये भी ऋण उपलब्ध कराते हैं। तो सहकारी बैंकों को तीन भागों में बांटेंगे, राज्य स्तर पर, केंद्र या जिला स्तर पर और प्राथमिक साख समितियां। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, भूमि विकास बैंक को कितने भागों में बांटा जाता है? भूमि विकास बैंक को कितने भागों में बांटा जाता है? इन्हें हम दो भागों में बांटते हैं, राज्य भूमि विकास बैंक और प्राथमिक भूमि विकास बैंक। राज्य भूमि विकास बैंक और प्राथमिक भूमि विकास बैंक। ये सभी जो क्वेश्चन है ये आप एक दो बार वीडियो को देखेंगे और सुनेंगे तो आपको ये सभी याद भी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 22, भारत में सर्वप्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना कब हुई? तो देखिए जो हमने देखा था वाणिज्यिक बैंक सबसे पहला प्रकार, तो उसमें हम आरबीआई और एसबीआई इनके बारे में देखते हैं। तो आरबीआई के बारे में तो डिटेल में हम पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट सहकारी बैंक, इसके बारे में हमने देख लिया कि राज्य स्तर पर होते हैं, जिला स्तर पर होते हैं और प्राथमिक साख समितियां होती हैं। अब थर्ड हमारा था भूमि विकास बैंक। भारत में सर्वप्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ उनतीस में मद्रास में हुई। तो ये आपसे फैक्ट जो है वो पूछा जा सकता है। भूमि विकास बैंक राज्य भूमि विकास बैंक होता है और प्राथमिक भूमि विकास बैंक होता है। तो भारत में सर्वप्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में मद्रास में हुई। नेक्स्ट 23, राजस्थान में सर्वप्रथम भूमि विकास बैंक की स्थापना कब हुई? जो हमने देखा था भूमि विकास बैंक का पार्ट राज्य भूमि विकास बैंक, तो वही है राजस्थान में सबसे पहले भूमि विकास बैंक की स्थापना ये होती है 26 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, ठीक है, याद रखना है 26 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन राज्य भूमि विकास बैंक की स्थापना। नेक्स्ट।
औद्योगिक विकास बैंक को कितने भागों में बांटा जाता है? औद्योगिक विकास बैंक को कितने भागों में बांटा जाता है? तो इसका आंसर है दो भागों में बांटते हैं, अखिल भारतीय जिसमें आईएफसीआई, आईसीआईसीआई और आईडीबीआई आते हैं, और दूसरा है राज्य स्तरीय जिसमें राज्य वित्त निगम और राज्य औद्योगिक विकास बैंक आते हैं। अब ये आपको याद कैसे होंगे, इसके लिए आपको क्या करना है, एक चार्ट पर या फिर जहां भी आप नोट्स बना रहे हैं वहां लिखिएगा बैंकों के प्रकार, ठीक है। सामान्य तौर पर आपने बैंकों को दो भागों में बांटा था, अनुसूचित और गैर अनुसूचित में, ठीक है। अनुसूचित में आपने जो भी बैंक आए आपके व्यापारिक और वाणिज्यिक बैंक सभी, सार्वजनिक और निजी व्यापारिक बैंक, इनको आपने रखा। उसके बाद गैर अनुसूचित में आपने सहकारी बैंक को रखा, ठीक है। उसके बाद आप बैंकों के प्रकार को अलग से चार भागों में बांटेंगे, जिसमें एक तरफ लिखेंगे व्यापारिक या वाणिज्यिक बैंक, दूसरी तरफ लिखेंगे सहकारी बैंक, तीसरी तरफ भूमि विकास बैंक और चौथी तरफ औद्योगिक विकास बैंक। व्यापारिक और वाणिज्यिक बैंक को आप बांटेंगे तीन भागों में, सार्वजनिक व्यापारिक बैंक, सेकंड निजी व्यापारिक बैंक और थर्ड क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। वहीं सहकारी बैंक को आप बांटेंगे वही तीन भागों में, राज्य सहकारी बैंक, केंद्रीय जिला सहकारी बैंक और अंत में प्राथमिक साख समितियां। भूमि विकास बैंक को वह आप बांटेंगे दो भागों में, राज्य भूमि विकास बैंक और प्राथमिक भूमि विकास बैंक। और लास्ट में औद्योगिक बैंक विकास बैंक को आप दो भागों में बांटेंगे, अखिल भारतीय और राज्य स्तरीय बैंक। तो इस तरीके से आप एक चार्ट में इनको बना लेंगे तो वहां आपको याद करने में आसानी होगी और इनकी इनके एग्जाम्पल जो है वो भी आप साथ में लिखेंगे। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव, आईडीबीआई की फुल फॉर्म क्या है? आईडीबीआई की फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए इसकी फुल फॉर्म है भारतीय औद्योगिक विकास bank, industrial development bank of India. Next है क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स, IFCI, ये कौन सा है? अखिल भारतीय औद्योगिक विकास बैंक है। इसकी फुल फॉर्म है industrial finance corporation of India, ठीक है, IFCI industrial finance corporation of India. Next है ट्वेंटी सेवन, ICICI की फुल फॉर्म क्या है? ये भी औद्योगिक विकास बैंक है। इसकी फुल फॉर्म है इंडस्ट्रियल। देखिए जो भी औद्योगिक विकास बैंक होंगे उसमें आपको थोड़ा सा हिंट है कि इंडस्ट्रियल वर्ड जो है वो आएगा, industrial credit and investment corporation of India, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है HDFC की फुल फॉर्म क्या है? HDFC की फुल फॉर्म क्या है? ये क्या है? ये एक प्राइवेट व्यापारिक बैंक है। इसकी फुल फॉर्म है the housing development finance corporation. Next 29, औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना कब हुई? औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना 1 जुलाई 1964 को हुई। औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना 1 जुलाई 1964 को हुई।
नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना कब हुई? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जिसे हम आरआरबी कहते हैं, रूरल रीजनल बैंक, तो इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई 2 अक्टूबर गांधी जयंती के दिन 2 अक्टूबर 1975 में नरसिम्हा समिति की सिफारिश पर। किसकी सिफारिश पर हुई? नरसिम्हा समिति की सिफारिश पर। हमने दो समितियों के नाम जो है इस चैप्टर में देखे। एक देखा हमने कि नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 को मुंबई में शिवरामन समिति की सिफारिश पर होती है। दूसरे हमने देखा आरआरबी की स्थापना 2 अक्टूबर 1975 में नरसिम्हा समिति की सिफारिश पर की जाती है। नेक्स्ट है 31, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है लघु एवं सीमांत कृषकों, कृषि श्रमिकों, शिल्पकारों और लघु उद्यमियों को क्या साख प्रदान कराना, यानी ऋण उपलब्ध कराना। ये किसका कार्य है? क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों का। क्वेश्चन 32, सहकारी बैंक को परिचालन क्षेत्र के आधार पर कितने भागों में बांटा जा सकता है? सहकारी बैंक को परिचालन क्षेत्र के आधार पर कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो इनको बांटा जा सकता है ग्रामीण सहकारी बैंक और शहरी सहकारी बैंक। ठीक है, वहाँ हमने पहले जब बात की थी कि सहकारी बैंक को हम तीन भागों में बांट रहे थे, राज्य सहकारी बैंक, केंद्रीय जिला सहकारी बैंक और प्राथमिक साख समितियाँ, उनको हमने देखा था कार्य और स्वामित्व के आधार पर। अब यहाँ पर क्या है, परिचालन क्षेत्र के आधार पर सहकारी बैंकों को दो भागों में बांट रहे हैं, ग्रामीण सहकारी बैंक और शहरी सहकारी बैंक। थोड़ा सा शब्द जो है वही आपके बदल कर आए हैं। अब जो सहकारी बैंक को हमने दो भागों में बांटा, तो इसमें ग्रामीण सहकारी बैंक का क्या कार्य है? इसका कार्य है अल्पावधि ऋण, यानी कि अल्प समय के लिए ऋण, भूमि खरीदने, कृषि मशीनरी व दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराना। यानी ग्रामीण सहकारी बैंक का कार्य अल्पकालीन और दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराना है कृषि और भूमि खरीदने संबंधी। नेक्स्ट 34, शहरी सहकारी बैंक के क्या कार्य हैं? शहरी सहकारी बैंक के कार्य हैं शहरों और अर्ध शहरी क्षेत्रों में समाज को banking सेवाएँ उपलब्ध कराना। नेक्स्ट है क्वेश्चन 35। अब देखिए इस प्रकार से प्रश्न भी आपके जो बुक है उसमें दिए गए हैं कि बैंक में खाता खोलने के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या होते हैं। तो ऑप्शन इस तरीके से आ जाएँगे कि वहाँ भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं, इसीलिए आपको याद रखना है कि यदि आपको अकाउंट खुलवाना है तो आपके लिए दस्तावेज होने चाहिए, पते का प्रमाण जिसमें telephone bill, Aadhaar card, driving licence, voter ID या पासपोर्ट, ये होगा, दो फोटोग्राफ आपकी और न्यूनतम शेष राशि बैंक के नियमानुसार। इसका अर्थ यह है कि हर बैंक के अपने अलग-अलग रूल होते हैं, तो कई बैंक जो है वो जीरो बैलेंस पर भी जो अकाउंट है खाता खोल देते हैं, ठीक है, और कई बैंक जो है वो पाँच सौ रुपये मिनिमम धनराशि जो है वो रखकर और उसके बाद जो है अकाउंट खोलते हैं। तो ठीक है, याद रखना है पते का प्रमाण होना चाहिए जिसमें आपके ये सभी आएँगे, फोटोग्राफ होनी चाहिए दो और न्यूनतम शेष धनराशि, और उसके बाद आपका बैंक का खाता खुल जाता है।
नेक्स्ट है, कितने वर्ष की आयु के किसी बच्चे का बैंक में खाता खोला जा सकता है? तो कितने वर्ष की आयु के बच्चे के लिए खोला जा सकता है? आपको शायद इसका आंसर नहीं पता होगा क्योंकि बच्चों का खाता जो है वो कम ही लोग खुलवाते हैं। अब देखिए, दस वर्ष या उससे अधिक आयु के यदि बच्चे हैं तो उनका बैंक में खाता खोला जा सकता है, लेकिन इसके लिए एक अनिवार्य शर्त यह होती है कि उसी बैंक के अंदर उनके संरक्षक यानी उनके जो माता-पिता हैं तो उनका खाता अनिवार्य होना चाहिए। नेक्स्ट थर्टी सेवन, मुंबई में परिवार के एक सदस्य का बैग चोरी हो गया, यहाँ किस प्रकार का बीमा लागू होगा? अब ये प्रश्न जो है ये मैंने आप लोगों के लिए छोड़ा है, इसको आपको आंसर देना है। लास्ट वीडियो हमने बीमा का किया था, वहाँ हमने हर तरीके के बीमा जो है वो देखे थे, ठीक है, कौन-कौन सा बीमा जो है वो किसके लिए होता है। अब प्रश्न आप लोगों के लिए है कि यदि मुंबई में परिवार के एक सदस्य का बैग चोरी हो गया है तो यहाँ किस प्रकार का बीमा लागू होगा? यहाँ जीवन बीमा लागू होगा, यहाँ पर वाहन बीमा लागू होगा, यहाँ वस्तु बीमा लागू होगा, ठीक है, यहाँ पर घर का बीमा लागू, कौन सा बीमा लागू होगा वो आपको उत्तर जो है यहाँ पर देना है। तो ये आपका अंतिम प्रश्न था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में भारतीय रिजर्व बैंक के टॉपिक के साथ। Thank you.